हेलो दोस्तों दोस्तों कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे से होंगे और मज़े में होंगे। दोस्तों इस वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं सॉलिड क्वेश्चन पेपर जो कि प्रीवियस एग्जाम में पूछा गया है और इससे पहले हमने इसकी पार्ट वन वीडियो लाई है। दोस्तों आप ये क्वेश्चन पेपर ज़रूर देखें और ट्राई करें और देखें कि आपको इन Questions में से कितने सारे Questions के आंसर आते हैं और नीचे कमेंट सेक्शन में साथ साथ में आप आंसर लिखें। तो स्टार्ट करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। इस क्वेश्चन का आंसर देने के लिए तैयार रहे। आज का जो पहला क्वेश्चन है, who is known as father of genetics. आपको बताना है फादर ऑफ जेनेटिक्स इनमें से किसको कहा जाता है। ऑप्शन है आपके पास Charles Darwin, Gregor Mendel, Louis Pasteur या फिर विलियम हार्वे। शाबाश दोस्तों, आपने अपना आंसर लिखें। फादर ऑफ जेनेटिक्स इनमें से किसको कहा जाता है? तो I hope कि आपने इसका आंसर सही दिया होगा। तो इसका जो सही आंसर है वो है पार्ट बी, ग्रेगर मेंडल को फादर ऑफ जेनेटिक्स कहा जाता है। और इन्होंने दोस्तों पी प्लांट पे अपनी स्टडी की थी और पी प्लांट से इन्होंने फंडामेंटल लॉज ऑफ इनहेरिटेंस को डिस्कवर किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और आंसर देने के लिए तैयार रहें। Which which of the following is not a part of Commonwealth Nations. आपको बताना है इनमें से कौन सा कॉमनवेल्थ नेशंस का पार्ट नहीं है। ऑप्शन है आपके पास ऑस्ट्रेलिया, इंडिया, साउथ अफ्रीका या फिर यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। तो I hope कि आपने इसका सही आंसर दिया होगा। तो इसका सही आंसर है part D, United States of America Commonwealth Nations का पार्ट नहीं है। दोस्तों याद रखें कि कॉमनवेल्थ नेशंस में कुल मिला के 56 मेंबर स्टेट्स हैं और इसका headquarter Marlborough House London United Kingdom में है। इसको इस्टेब्लिश किया गया था 19 नवंबर 1926 में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था Hawa Mahal is found in. आपको बताना था कि हवा महल कहाँ पर है। ऑप्शन है आपके पास बीकानेर, जयपुर, जैसलमेर या फिर उदयपुर। शाबाश दोस्तों, अपना अपना आंसर लिखें और बताइए। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। तो इसका तो आंसर सभी को पता ही होगा, ये है पार्ट बी, जयपुर में है हवा महल। दोस्तों याद रखें कि हवा महल की कंस्ट्रक्शन को कंप्लीट किया गया था 1799 में और इसको बनाया था महाराजा सवाई प्रताप सिंह ने। सवाई प्रताप सिंह ने इसको बनवाया था।
इसको डिज़ाइन किया था उस्ताद लाल चंद ने। और दोस्तों याद रखें कि इसमें 953 झरोखाज हैं यानी विंडोज़ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कश्मीर is named after, आपको बताना है कश्मीर का नाम कश्मीर इनमें से किसके नाम पे रखा गया है। ऑप्शन हैं आपके पास ऋषि कल्हन, ऋषि शंकराचार्य, ऋषि कश्यप या फिर नन ऑफ these. तो दोस्तों जल्दी जल्दी से अपना अपना आंसर लिखिए और बताइए कश्मीर का नाम किसके नाम पर कश्मीर रखा गया है। दोस्तों यहाँ पर मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि हमने history of Jammu and Kashmir पर पूरी एक वीडियो सीरीज़ बनाई है जिसमें हमने कश्मीर का नाम कैसे पड़ा है, तमाम जो इन्फॉर्मेशन है वो हमने आपके साथ शेयर की है। तो I hope कि आपने आंसर दिया होगा। इसका सही आंसर रहेगा पार्ट सी, ऋषि कश्यप के नाम पे कश्मीर का नाम कश्मीर रहा है। दोस्तों ऋषि कश्यप पे हमने एक डिटेल्ड वीडियो बनाई है कि कौन था और उसने क्या कुछ किया है, वो हमने history of Jammu and Kashmir में डिस्कस किया है। आप प्लेलिस्ट ज़रूर चेक करें। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था Vitasta is the ancient name of, आपको बताना है कि वितास्ता इनमें से किसका एंशंट यानी पुराना नाम है। ऑप्शन है आपके पास चेनाब, तवी, झेलम या फिर इंडस। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी से अपना अपना आंसर लिखें। दोस्तों यहाँ पर मैं आपसे कहना चाहूँगा कि rivers of Jammu and Kashmir, lakes of Jammu and Kashmir, Ramsar sites of Jammu and Kashmir, wetlands of Jammu and Kashmir पर हमने एक पूरी वीडियो सीरीज़ बनाई है, उसकी भी प्लेलिस्ट आप ज़रूर चेक करें। फिलहाल आप इसका आंसर लिखें, वितास्ता इनमें से किसका एंशंट नाम है। इसका सही आंसर रहेगा पार्ट सी, जहलिम। दोस्तों याद रखें कि जहलिम का संस्कृत में वितास्ता नाम है और अगर हम आ, कश्मीरी लैंग्वेज की बात करें तो कश्मीरी में जहलिम को वेथ कहा जाता है और अगर हम ग्रीक की बात करें तो ग्रीक में जहलिम को हाइडस्पस कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ancient sun temple in Kashmir is, आपको बताना है इनमें से कौन सा टेम्पल कश्मीर का एंशंट सन टेम्पल है। ऑप्शन है आपके पास Shankaracharya temple, Martand temple, Raghunath temple या फिर नन ऑफ these. दोस्तों आपने अपना आंसर लिखें। तो दोस्तों I hope कि आपने सही आंसर गेस किया होगा। तो दोस्तों इनमें से एंशंट सन टेम्पल जो है वो है मार्तंड टेम्पल और इसको मार्तंड सन टेम्पल भी कहा जाता है और इस टेम्पल को ललितादित्य ने बनवाया था, एट्थ सेंचुरी में इसको बनवाया गया था। दोस्तों ललितादित्य ये करकुटा डायनास्टी का थर्ड रूलर था और मार्तंड सन टेम्पल ये अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में आता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, I hope कि आप इसका सही आंसर देंगे। क्वेश्चन है the name Suryaputri dedicated to which river. आपको बताना है इनमें से सूर्यापुत्री किस रिवर का नाम है या किस रिवर को सूर्यापुत्री रिवर कहा जाता है। ऑप्शंस हैं चेनाब, तवी, झेलम या फिर इंडस। शाबाश दोस्तों, अपना अपना आंसर लिखें। किस रिवर को, किस दरिया को सूर्यापुत्री रिवर कहा जाता है? ये जम्मू कश्मीर से है। इसका सही आंसर रहेगा पार्ट बी, तवी रिवर को सूर्यापुत्री रिवर के नाम से जाना जाता है। दोस्तों याद रखें कि तवी रिवर का सोर्स है कैलाश कुंड, जो कि सयोज हिल्स में आता है। सयोज हिल्स भद्रवाह में ये आता है। इसके अलावा दोस्तों ये भी याद रखें कि जो तवी रिवर है ये चेनाब की लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है और ये मेजर लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है चेनाब रिवर की। नेक्स्ट क्वेश्चन है Janmashtami is celebrated to mark the birth of which god. आपको बताना है इनमें से किस गॉड के जन्म पर मनाई जाती है जन्माष्टमी। ऑप्शंस हैं Lord Brahma, Lord Surya, Lord Krishna या फिर लॉर्ड शिवा। ये तो आप सभी को पता ही होगा, तो आंसर लिखें जन्माष्टमी किस गॉड के जन्म पर मनाई जाती है। तो सही आंसर इसका रहेगा पार्ट सी, लॉर्ड कृष्णा के जन्म पर जन्माष्टमी मनाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही आसान था। Total number of districts in union territory of Jammu and Kashmir. आपको बताना था कि जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी में कुल मिला के कितने डिस्ट्रिक्ट्स हैं। तो ऑप्शंस थे 18, 20, 22 या फिर 25। तो आंसर था 20। तो जम्मू कश्मीर में अभी 20 डिस्ट्रिक्ट्स हैं। और दोस्तों यहाँ पर मैं ये ज़रूर या आपको याद दिलाना चाहूँगा कि यूनियन होम मिनिस्ट्री ने एक मैप चलाया था जिसमें जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी के 22 डिस्ट्रिक्ट्स दिखाए गए थे, जिनमें पाकिस्तान ऑक्यूपाइड जो कश्मीर है उनको भी इसमें इंक्लूड किया गया था। यानी जम्मू कश्मीर यूटी के उसमें 22 डिस्ट्रिक्ट्स दिखाए गए थे। लेकिन जो फ़िलहाल जिन पे अभी एडमिनिस्ट्रेशन चल रही है इंडिया की वो हैं ट्वेंटी डिस्ट्रिक्ट्स। तो इस तरह जम्मू कश्मीर यूटी के ट्वेंटी डिस्ट्रिक्ट्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था army day is celebrated on. आपको बताना था कि आर्मी डे कब सेलिब्रेट किया जाता है। ऑप्शन हैं जनवरी फिफ्टींथ, जनवरी ट्वेंटी फिफ्थ, फरवरी फिफ्टींथ या फिर मार्च ट्वेंटी फिफ्थ। शाबाश दोस्तों, अपना अपना आंसर लिखें, कब मनाया जाता है आर्मी डे। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो है पार्ट ए, जनवरी फिफ्टींथ को मनाया जाता है आर्मी डे। और साल 2022 के लिए इंडिया ने seventy fourth army day celebrate किया। Next important question, Hari Singh signed The instrument of accession on which date. आपको बताना है कि हरि सिंह ने इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन किस डेट पे साइन किया था। बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन है आपके पास twenty six October 1947, October twenty first 1947, October 15 1947 या फिर अक्टूबर थर्टी फर्स्ट 1947। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जब हम history of Jammu and Kashmir की बात करते हैं। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो है पार्ट ए, अक्टूबर 26 1947 को हरि सिंह ने इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन किया था और ये इफेक्ट में लाया गया था 27 अक्टूबर 1947 को। दोस्तों हाल ही में जम्मू कश्मीर ने एक्सेशन डे भी मनाया। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था जो कि साइंस से आया था, refractive index of water is. आपको बताना था कि वाटर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या है। ऑप्शन थे आपके पास 1.003, 1.33, 1.40 या फिर 1.50। तो इसका जो सही आंसर है वो रहेगा पार्ट बी 1.33। दोस्तों याद रखें कि जब हम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की बात करते हैं तो ये रेशियो होता है speed of light in a vacuum to its speed in special medium. Next question है negatively charged particles in a cell is. आपको बताना है एक सेल में जो नेगेटिवली चार्ज्ड पार्टिकल होते हैं वो कौन होते हैं। ऑप्शंस हैं न्यूट्रॉन, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन या फिर नन ऑफ these. तो इसका आंसर जो है आप खुद ही नीचे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएंगे। और लास्ट में है all are all are non metals except. आपको बताना है इनमें से आ, सारे जो हैं वो नॉन मेटल्स हैं लेकिन एक इनमें नॉन मेटल नहीं है, वो कौन सा है? इसका भी आंसर आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिखकर खुद बताएंगे। Who is the second lieutenant governor of Jammu and Kashmir. आपको बताना था कि जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी का सेकंड, यहाँ पर पूछा गया है सेकंड लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन था। ऑप्शन थे आपके पास श्री सत्यपाल मलिक, श्री गिरीश चंद्र मुर्मू, श्री मनोज सिन्हा या फिर श्री एस के सिन्हा। तो दोस्तों अपना अपना आंसर लिखें, पहले आप ट्राई करें आंसर देने की, उसके बाद दोस्तों मैं आपको क्वेश्चन का आंसर बताऊंगा। सेकंड लेफ्टिनेंट गवर्नर जम्मू कश्मीर के कौन बने? तो I hope क्या आपने सही आंसर दिया होगा। तो दोस्तों याद रखें कि जम्मू कश्मीर के सेकंड लेफ्टिनेंट गवर्नर बने श्री मनोज सिन्हा और ये प्रेजेंट भी जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं। जो सत्यपाल मलिक हैं ये जम्मू कश्मीर रियासत के लास्ट गवर्नर रहे हैं। दोस्तों, सत्यपाल मलिक के बारे में आपको ये ज़रूर याद होगा कि इन्होंने जम्मू कश्मीर में पचास हज़ार नौकरियां देने का वादा किया था और कहा था कि तीन महीनों के अंदर अंदर हम पचास हज़ार नौकरियां जम्मू कश्मीर में दे रहे हैं, लेकिन ना वो पचास हज़ार नौकरियां हमें दिखी और उसके बाद तो आपको पता ही है ना ही सत्यपाल मलिक, क्योंकि फिर वो कहीं और पर उनको गवर्नर बनाया गया। दोस्तों, जब हम आ, पार्ट बी की बात करते हैं यानी श्री गिरीश चंद्र मुर्मू, तो श्री गिरीश चंद्र मुर्मू जम्मू कश्मीर यूटी के पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर बने थे और इसके बाद आए श्री मनोज सिन्हा और जम्मू कश्मीर के लास्ट सीएम, जम्मू कश्मीर रियासत की मैं बात कर रहा हूँ, जम्मू कश्मीर रियासत के लास्ट सीएम बनी महबूबा मुफ्ती। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, आंसर देने के लिए तैयार हैं, देखते हैं कौन कौन सही आंसर दे पाता है। क्वेश्चन है India's first ever night sky sanctuary to be set up in. आपको बताना है इंडिया की पहली नाइट स्काई सेंचुरी इनमें से किस जगह बनी। ऑप्शन थे आपके पास लद्दाख, आसाम, केरला या फिर बिहार। तो चलिए जी दोस्तों, अपना अपना आंसर लिखें। इंडिया की पहली नाइट स्काई सेंचुरी, इसका जो सही आंसर रहेगा वो है पार्ट ए, लद्दाख में इंडिया की पहली नाइट स्काई सेंचुरी बनी और ये लद्दाख के हानले एरिया में बन रही है और इसको C S I R setup कर रहा है under the ministry of science and technology. Next question पूछा गया था, बहुत ही आसान, the United Nations is headquartered in. आपको बताना था कि यूनाइटेड नेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है। दोस्तों अगर आपको आंसर पता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप लिख सकते हैं। ऑप्शन है आपके पास रशिया, फ्रांस, यूएसए या फिर ऑस्ट्रिया। तो इनफैक्ट ये आप सभी को पता ही होगा। तो यूनाइटेड नेशंस का जो हेडक्वार्टर है वो यूएसए में है और ये न्यूयॉर्क में है। दोस्तों जब हम यूनाइटेड नेशंस की बात करते हैं तो इसको इस्टेब्लिश किया गया था 1945 में, वर्ल्ड वॉर सेकंड के बाद इसको इस्टेब्लिश किया गया था। दोस्तों याद रखें कि यूनाइटेड नेशंस की सिक्स ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं, जिनमें Arabic, Chinese, English, French, Russian और स्पेनिश हैं। तो सिक्स ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं यूनाइटेड नेशंस की। इसके अलावा दोस्तों याद रखें कि यूनाइटेड नेशंस के 193 मेंबर स्टेट्स हैं और इसके अभी दो ऑब्जर्वर स्टेटस है। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट पूछा गया था, the coldest place in India is. आपको बताना था कि इनमें से इंडिया की सबसे कोल्डेस्ट यानी सर्द तरीन इलाका कौन सा है, कौन सी जगह है। अगर आपको पता है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में अपना अपना आंसर लिख सकते हैं। ऑप्शन है आपके पास द्रास, स्पीति, सेला पास या फिर करगिल। शाबाश दोस्तों, अपना अपना आंसर लिखें। इंडिया की कोल्डेस्ट प्लेस कौन सी है? तो इसका जो सही आंसर है वो है part A, Dras. Dras India का सबसे कोल्डेस्ट इलाका है और द्रास जो है ये करगिल डिस्ट्रिक्ट में आता है। दोस्तों ये भी याद रखें कि द्रास वर्ल्ड का सेकंड इनहेबिट इनहेबिटेटेड कोल्ड प्लेस आता है। दोस्तों याद रखें कि द्रास को हेम बब्स भी कहा जाता है, हेम बब्स। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट पूछा गया था, mangroves are mostly found in which state of India. आपको बताना है इंडिया की किस रियासत में मैंग्रोव्स ज़्यादा पाए जाते हैं। ऑप्शन है आपके पास पंजाब, वेस्ट बंगाल, यूपी या फिर मध्य प्रदेश। शाबाश दोस्तों, अपना अपना आंसर लिखें। मैंग्रोव्स किस स्टेट में सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं इनमें से? तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो है पार्ट बी, मैंग्रोव ज़्यादा वेस्ट बंगाल में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर देने के लिए तैयार रहें। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, a land mass bounded by sea on three sides is referred to as. आपको बताना है वो जगह जो कि लैंड मास होगा यानी खुश्की का हिस्सा होगा और इसके तीन तरफ अगर पानी हो तो उस हिस्से को क्या कहा जाता है। ऑप्शन है आपके पास कोस्ट, पेनिनसुला, आइलैंड या फिर नन ऑफ these. तो दोस्तों बहुत ही आसान सा क्वेश्चन पूछा गया था। उस लैंड मास को क्या कहते हैं, खुश्की के हिस्से को क्या कहते हैं जिसके तीन तरफ पानी हो। तो इसका तो आंसर बहुत ही सिंपल है, उसको कहते हैं पेनिनसुला। तो पेनिनसुला वो एरिया होता है जहां पर ज़मीन के तीन हिस्सों को पानी से घेरा हुआ हो। दोस्तों अगर हम वर्ल्ड की बात करें तो वर्ल्ड का जो लार्जेस्ट पेनिनसुला है वो अरेबियन पेनिनसुला है, और अगर हम वर्ल्ड में सेकंड लार्जेस्ट पेनिनसुला की बात करें तो इंडियन पेनिनसुला जो है ये दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा पेनिनसुला है और इंडियन पेनिनसुला को डेक्कन पेनिनसुला भी कहा जाता है।
Next important question, Wular lake is located in, आपको बताना था कि वुलर लेक कहाँ पर आता है। ऑप्शन है आपके पास पंजाब, हिमाचल प्रदेश, जम्मू एंड कश्मीर या फिर उत्तराखंड। शाबाश दोस्तों, आपने अपना आंसर बताएं। तब तक मैं आपको बताना चाहूँगा कि लेक्स ऑफ जम्मू एंड कश्मीर पर हमने एक कंप्लीट वीडियो सीरीज़ बनाई है, डिटेल्ड वीडियो सीरीज़ बन, आ, बनाई है। आप प्ले लिस्ट ज़रूर चेक करें, lakes and rivers of Jammu and Kashmir. और वुलर लेक जो कि एक रामसर साइट भी है, एक वेटलैंड है, उस पर भी हमने सेपरेट वीडियो बनाई है Ramsar site of Jammu and Kashmir, जिसमें वुलर लेक भी शामिल है। तो आप रामसर साइट्स ऑफ इंडिया या फिर Ramsar sites of Jammu and Kashmir playlist ज़रूर देखें। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वुलर लेक आता है जम्मू कश्मीर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका आंसर मुझे आप नीचे कमेंट सेक्शन में खुद लिखकर बताएंगे। क्वेश्चन है tropical evergreen forests are found in, आपको बताना है ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट इनमें से किस स्टेट में पाए जाते हैं। ऑप्शंस हैं मेघालय, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश या फिर हिमाचल प्रदेश। तो इसका आंसर आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएंगे। ये थी आज की वीडियो और इस वीडियो के बाद हम नेक्स्ट Questions पे यानी जो बाकी Questions हैं उन पे एक तीसरी वीडियो बनाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ शेयर ज़रूर करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, डेली वीडियोस अपडेट्स नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। दोस्तों हम मिलते हैं आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।